कि जैने साथियों उत्तर प्रदेश पुलीस उर्जु है उसे क्या बलते हैं रहे हैं जो कई पिच्चरों हमें देखा है सूपरमैन सूपरमैन है वह जहारखन की बात हो चातिशगर की बात हो या उत्तराखन की बात हो कहीं पर भी हो सुपर मैन की तरह फुर्ज से उर कर पहुंच जाती है और पहुंचने के बाद कुछ भी कर सकती है अच्छा हो या बुरा हो कुछ भी हो सकता है बहुत ही अच्छा लगता है अभी आप देख पर आप उत्तरा खान में पहुंची है मुरादावाद से पुलिस पहुंचिए और उत्तराखन के भरतपूर में उध्धामपूर के भरत गाउं है वहाँ पर पहुंचिए जहां पर एक निर्दोस महिला की हत्या बता जा रहा है कि इनके गोलियों के द्वारा हो गई है मैटर क्या है मामला क्या है पुरा विस्तार से जानने की कोशिश करेंगे मुरादावाद जोतर प्रदेश का जिला है और उत्राखन से सटागवा है यहां का एक कुख्यात अपरादी है जिसका नाम है जफ़र जफ़र एक भू-माफिया का भी काम करता है जो खनन माफिया में पकड़ा गया था और पकड़ ल्याने के बाद से इसने उहां के कुष अधिकारियों का कार चुरा लिया था उसके बाद से उनके उपर जो है जिसे भी चरहने का काम किया था लेकिन और सफल रहा है इसने उन लोग साथ अमानवी विभार किया था, जिसको जानते हुए उत्तर प्रदेश के सरकार योगी यादित नादनी तुरंत एक्षन के मूर में आ गई और यह मैं आमला तेरा सितमर का है और तेरा सितमर से उत्तर प्रदेश के पुलीस उसके पीछे पर गई थी और यह उत्तर प्रदेश में पहले मुराधाबाद में था कई दिनों ताकी धर नई पकर में आ और कल यह पहुच गया उत्तराखन के भरत उधामपूर के भरत पुर साथ ड्रेश में पहुंचती है। और उत्तरप्रदेश की सूपर्माइन पुलिस जो है। कि शादे ड्रेस में कि सादे ड्रेस में पहुंचती है और उद्धमपूर पुलिस के जो है यह किसी पुलीस कर्मी को इसकी जनकारी दी आती है कि हम लोग किसी सिग्रेट अप्रेशत पर निकले गूए हैं अभी सारी चीजें जो है भरतपुर जो गाउं है वहां का जो थाहा है वहां भी पहुंचने वाला ही था कि उसके पहले सुपर्माण उतर प्रदेश पुलिस का जो कारकरम है वह शुरू हो गया है और जो भूलर है उनकी पतनी है गुर्जीत कौर गुर्जीत कौर एक सरकारी लीपी बिहाग में वह जो है सामक समें अपने डूटी से आ रही थी डूटी से आते वक्त इनका जो है उस मुट भेर मे सामना पड़ी लिया अभे गोली किस ने मारी कहा तुजा रहा है। उत्तर प्रदेश्ट पुलीशी ने मारी चुकि उत्तर प्रदेश पुलीश की जो टीमे उहाँ पर कहुची थी है। पूरी तरह से जो है सादे ड्रेस्ट कोशे थी इनके पास ना तो कोई फाम था नहीं आप आड़ीकार था शिर्व था तो पिस्टल इनकी हाथों क्या बोलते हैं मानने था कि शाब से कुछा था इसके बारे में अभी वेरिफाइड है अग कहानी को वागे वराते हैं उनके घर में घुश चाने के वास्ति जब उत्तर प्रदेश पुलिश को हुशती है तो तावरतोर दोनों और से जो है गोलियों का गर्माहट और जोस्फ जो बिजयपी ंंत हैं भुल्लर उनकी पतन है पड़़ी चाहिती है जिसमें इनको यक बोली लग जाती है लगने के बाद इनकी हुआ मिरित हुझा जिसमें की मिरित हुटती है कि भरत गाउं के लोग उत्तरह घंघ भरत गाउं के लोग इस चीएा वीरुद करने के लिए विदावट इनुफाउं विदावट आईकार्ट उनको पकल लेती है। हलाववेरिफाय करते हैं कि हम उत्तर प्रदेश पुलिस से हैं और इसकाम को अपरेशन करने आएं। लेकिन वहां के निवास्यों ने इसे भी इंकार कर दिया और बोला पहले आप लोकल पुलिस को क्यों नहीं लेकर आएं। ऐसा उन लोगों का कहना होगा। उसके बास से गावालों ने सारे लोगों मिल करके उत्तर प्रदेश पुलिस के उपर परहार बोल दिया। अब भाई कोई भी होगा यदि आप साधे ड्रेस में हैं विडाउट इनिफार्म विडाउट आइकार्ट तो कोई भी आपके उपर प्रहार कर सकता है प्रहार कर दिया अब हमारे सुपर्मैन पुलिस उत्तर प्रदेश वाले दोचार के संख्याम गये थे इनको बंदी बना लिया गया कई लोग अच्छी तरह से पीट काट दूट दिये गया उसके पिस्टल विच्छिन लिया गया और उसमें हमारे लगभा उत्तर प्रदेश के सूपर पुलिस सूपर्मैन पुलिस उसमें से घाय भी हो गई है अब ज साथ पहुंचते हैं वहाँ पर फिर भी शव को जो है रोट पर रहकर करके और जो है इनका ब्रोद किया जाता है और लगभग लगग पांच-छे जो पुलिस कर्मी है उनके उपर जो एक फायार भी क्या जाता है और इधर से भी कुछ जो है मुरादाबाद के पुलिसों के द्वारा उधर के नामता जो है कुछ ग्रामीरों कुप जो है फ़यार के आयाता है दोनों तरफ से इस तरह से जो है मैटर चलते हैं गए थे अपराधी को पकरने अपराधी तो पकरा नहीं बलकि एक निर्दोस महिला की हत्त्याई हो गई और जफर जफर जो है वहां से भाग कारवाई और उत्राखन पुलिस की कारवाई में उनहोंने साफसाफ तोर पर अपोल दिया कि किसी भी प्रकार से हमें कोई इंँखाम नहीं दिया गया था और एक सिपाही को इंफाम किया गया था एक बंदे को अभिवा जब तक पूरे ठाने पर इंफाम जब तक करता है उससे पहले इन्नों का एक रिया कलाफ हो चुका था वहां के SSP का एकाना है तो इस तरह से गटना है घटित हो गई और एक निर्दोष महिला मारी गई कहा गया है समिधान में है सो गुनेगार छोट जाए मंजूर है लेकिन एक ब्या गुना को कभी सजा नहीं होनी चाहिए अब इस महिला के साथ बहुत ही जो है निंदनी घोरनी अपराध हुगा है समस्लिशे अब महिला जो है भूलर की पत्नी है जो इसम काफी परिवास्त में है और दुख में है इस दुख की घरे में प्रभून को संतावना दे प्रेना दे और जो भी नाय की चीजिए और नाय हो